नमस्कार, पिछले वीडियो में हमने आयुर्वेद के त्रिदोष सिद्धांत के बारे में जाना, यानी कि आयुर्वेद का जो मुख्य सिद्धांत है त्रिदोष का, उसके बारे में हमने देखा। इस वीडियो में हम आयुर्वेद के और एक सिद्धांत के बारे में, यानी कि सप्तधातु सिद्धांत के बारे में देखते हैं। सर्वप्रथम सप्त धातु सिद्धांत, यानी कि सप्त यानी कि सात और धातु यानी कि धातु, ये शब्द के रूप में हम जानेंगे, उसके अर्थ को जानेंगे। तो सप्त धातु सिद्धांत के बारे में सबसे प्रथम देखते हैं। धातु किसको कहते हैं? सप्त यानी कि सात और धातु, धातु यानी क्या? तो जैसे आपने नाम सुना होगा धर्म। धर्म किसको कहते हैं? धारणा धर्म इत्याहुः, यानी कि जो धारण करता है पूरी प्रजा का, पूरी सृष्टि का जो धारण करता है उसको धर्म कहते हैं। उस तरह से धातु किसको कहते हैं? पूरे शरीर को धारण करता है, पोषण करता है, उसको धातु कहते हैं। तो पूरा शरीर जिसके ऊपर टिका है वो आयुर्वेद का कंसेप्ट धातु का है। तो इसलिए वो सात है, इसलिए सप्त नाम रखा, और धारण करता है पूरे शरीर का, इसके लिए उसका नाम धातु पड़ा। तो ये सिद्धांत है सप्त धातु का सिद्धांत। चरक संहिता में बताया गया है कि ये सप्त धातु के सिद्धांत का क्या महत्व है। तो पूरे के पूरे जो सप्त धातु है वो धातु के ऊपर ही शरीर टिका हुआ है, वही धारण करता है, वही पोषण करता है। अब वो बैलेंस में रहे तब तो ठीक होता है, शरीर पूरा का पूरा ठीक से चलता है। जैसे एक गाड़ी है, उसके चार पहिए बराबर है, नाप में चार पहिए बराबर, मतलब उसका आ, नाप साइज सब कुछ बराबर है, हवा बराबर है, तब तो गाड़ी बराबर चलेगी। लेकिन यदि उसमें कहीं कम या ज़्यादा हो गया तो गाड़ी बराबर चलेगी नहीं, बैलेंस नहीं रहेगा, बराबर है। तो आयुर्वेद भी ऐसा बताता है, उसमें खास करके चरक संहिताओं में तो धातु के बारे में ही इतना बताया है कि धातु सात और सात बराबर रही तब तो ये शरीर की गाड़ी बराबर चलेगी। यदि उसमें विषमता आई, कम और ज़्यादा हुई, कोई धातु ज़्यादा हो गई, कोई धातु कम हो गई, तो क्या होगा? जैसे गाड़ी में कोई पहिया छोटा हो गया, कोई बड़ा हो गया, तो क्या होगा? बैलेंस नहीं रहेगा। चाहे कोई भी पहिया थोड़ा बड़ा हो जाए या कोई भी पहिया थोड़ा छोटा हो जाए तो बैलेंस नहीं रहेगा। उसी तरह से शरीर का बैलेंस भी ये सप्त धातु के साम्यता पर टिका हुआ है। यदि वो नहीं रहेगा तब शरीर रूपी गाड़ी भी बिगड़ जाएगी। इसके लिए चरक संहिता में बताया गया है कि रोग क्या होता है, कब होता है। कोई भी प्रकार का रोग आपको तब होता है जब धातु का वैषम्य होता है, धातु विषम हो जाती है। तो चरक संहिता में बताया गया है विकारो धातु वैषम्यम, यानी कि जो सप्त धातु है उसमें किसी भी प्रकार की धातु की विषमता आई तो उसको विकार कहेंगे, रोग कहेंगे।
और उसकी साम्यता हुई यानी कि वो समान हो गई तो उसको प्रकृति यानी कि स्वास्थ्य कहेंगे। कितनी सुंदर, कितनी सरल व्याख्या यहाँ पर बताई गई है रोग की और प्रकृति की, यानी कि रोग की और स्वास्थ्य की। तो यहाँ पर चरक संहिता में बताया गया धातु की विषमता ही विकार है, तो विकारो धातु वैषम्यम, और धातु की समानता ही प्रकृति यानी कि स्वास्थ्य है। तो ये पूरा का पूरा सूत्र ये बताता है कि सातों धातु सम होनी चाहिए, सातों धातु में विषमता, सातों धातु में विषमता नहीं होनी चाहिए। तो ये चरक संहिता में स्वास्थ्य की और विकार की व्याख्या बताई है। और आगे चरक संहिता में ऐसा ही बताया है कि आयुर्वेद का सार इसमें आ गया। आयुर्वेद का प्रयोजन यदि कोई एक पंक्ति में बताए, पूरा आयुर्वेद का अवतरण किस लिए हुआ, तो यहाँ चरक संहिता में भी ये चरक संहिता में बताया गया कि धातु साम्य क्रिया प्रोक्ता तंत्रस्यास्य प्रयोजनम, यानी कि पूरे के पूरे तंत्र, तंत्र यानी कि आयुर्वेद का प्रयोजन क्या है, अष्टांग आयुर्वेद का प्रयोजन क्या है, धातु साम्य क्रिया प्रोक्ता, धातु साम्य हो ऐसी क्रिया को कराना वही आयुर्वेद का प्रयोजन है। मतलब कि पूरे के पूरी धातु को समान है उसको समान रखना यानी कि स्वस्थस्य स्वास्थ्य परिरक्षणम, और विषम हुई धातु को समान करना उसको कहते हैं व्याधि निवारण। ये जो प्रयोजन दो बताए हैं उसको एक पंक्ति में कहेंगे तो धातु साम्य क्रिया प्रोक्ता तंत्रस्यास्य प्रयोजनम, यानी कि धातु को समता करने वाली कोई भी क्रिया वो आयुर्वेद का सार है। आयुर्वेद वही करता है। आयुर्वेद की दवाइयाँ है, स्वस्थ वृत्त है, सारे नियम है, वो किस लिए आए हैं? धातु को सम करने के लिए आए हैं। अब देखते हैं कि धातु सात कैसे है, उसकी उत्पत्ति कैसे होती है, ये हम अभी देखते हैं। सबसे पहले सप्त धातु का परिचय और उसके उत्पत्ति के बारे में देखते हैं कि ये कैसे उत्पन्न होती है और फिर कैसे शरीर को धारण करती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि शरीर ही वो आहार से संभव होता है, देहो ही आहार संभव। ये आयुर्वेद का सिद्धांत है, ये आयुर्वेद का सूत्र है। देह का देह आहार से ही संभव होता है। आहार यानी कि आहार हम लेते हैं, पानी लेते हैं, वायु लेते हैं, ये सब हम ग्रहण करते हैं। ग्रहण करते हैं उसको सेल के रूप में परिणमित होता है और वो शक्ति के रूप में, ऊर्जा के रूप में परिणत होकर पूरे शरीर को टिकाता है, धारण कराता है। अब आहार हमने लिया, वहाँ से शक्ति तक के रूपांतरण की जो प्रक्रिया है वो ये प्रक्रिया सात धातु में प्रोसेस होकर चलती है। तो सबसे पहले जब अब आहार लेते हैं, ग्रहण करते हैं, वो यहाँ से जाता है, उसके बाद उसका विश्लेषण हो जाता है।
विश्लेषण जब होता है तब वो विश्लेषण ऐसा ऐसा होता है कि वो विश्लेषण को आगे के लिए भेज दिया जाता है प्रोसेस करने के लिए, फिर आगे जा, जाता है प्रोसेस करने के लिए, फिर आगे जाता है प्रोसेस करने के लिए। तो इस तरह से उत्तरोत्तर वो प्रोसेस करने के लिए चला जाता है, कुछ बन जाता है, कुछ निकल जाता है, कुछ आगे चला जाता है, बराबर। ये समझ गए। कुछ जैसे रॉ मटेरियल की फैक्ट्री है तो रॉ मटेरियल की फैक्ट्री में क्या होता है, जैसे कि कुछ वस्तुएं होती यहाँ पर होती है और कुछ इसमें से आगे प्रोसेस के लिए चला जाता है, कुछ वेस्ट निकल जाता है और कुछ यहीं पर रह जाता है पैकेट होकर, ये एक पैकिंग हो जाता है, इसको कहते हैं फिनिश प्रोडक्ट, बराबर है। और फिर कुछ बचा वो आगे चला गया आगे के लिए, फिर यहाँ पर कुछ जो वेस्ट निकला वो यहाँ पर चला गया, बराबर है। कुछ डोरी लगाई तो थोड़ी हो गई, वो फिनिश प्रोडक्ट में लिए वो डोरी टेप वेप लगा दिया, वो फिनिश प्रोडक्ट के लिए चला गया। टेप बची वो आगे के प्रोडक्ट के लिए यूज हो गई, और थोड़ा थोड़ा काट कर जो निकला वेस्ट वो मल के रूप में यानी कि वेस्टेज के रूप में निकल गया। तो आयुर्वेद का भी सिद्धांत आप समझेंगे इसी तरह से, तो सप्त धातु का परिचय आपको आसानी से हो जाएगा। सर्वप्रथम हम खुराक लेते हैं, वो सॉलिड के रूप में या लिक्विड के रूप में लेते हैं। अब उसको प्रोसेस करने के लिए लिक्विड करना ज़रूरी होता है, तो ही उसकी प्रोसेस हो सकती है। तो आयुर्वेद में ये लिक्विफाई करने के लिए, लिक्विड करने के लिए जीभ से लेकर ग्रहणी तक के बहुत सारे अवयव काम करते हैं, बराबर है। तो इसको कहते हैं रस। रस उसमें लिक्विड करने के लिए जो उसमें हो गया उसको मतलब एक पेस्ट जैसा बना दिया, और रस के कारण हुआ, और वो रस धातु वही काम करती है कि घन जो आहार होता है उसको प्रवाही रूप में लाकर उसको आगे पूरे के पूरे शरीर में पोषण देने के लिए पहुंचा देता है। क्यों पहुंचाना जरूरी होता है? क्योंकि देखिए घन ठोस पदार्थ है वो पूरे शरीर में नहीं पहुंच सकता है, आप समझ गए। जो घन प्रवाह घन पदार्थ है उसको पहुंचाने के लिए लिक्विड करना जरूरी होता है। तो ये लिक्विड ही अंत तक पहुंच सकता है। जैसे खेत है, खेत में पानी है तो पानी लिक्विड होने के कारण पूरी जगह पर पहुंच सकता है, बराबर है। लेकिन वही पा, पानी जब बर्फ बन गया तो बर्फ को पूरी जगह पर नहीं पहुंचा सकते हैं। वही बर्फ पिघल गया तो अनेक जगह पर पहुंच सकता है पानी के रूप में, लेकिन बर्फ रहा तो पहुंच नहीं सकता है। उसी तरह से आहार घन रूप में रहा तो पहुंच नहीं पाएगा पोषण देने के लिए, लेकिन उसको लिक्विड कर दिया तो अनेक वो सूक्ष्म हो गया, सूक्ष्म हो गया, चल हो गया, गति आ गई तो लिक्विड हो गया तो पहुंच सकता है। तो ये जो बर्फ और पानी का सिद्धांत आप ध्यान में रखेंगे, उदाहरण ध्यान में रखेंगे, तो खाया हुआ आहार बर्फ है, उसको पानी में रूपांतरित करना बराबर है, वो है रस, वो पानी की तरह है रस, ताकि वो अनेक जगह पर पहुंच सकता है। अब उसका स्थान आयुर्वेद में हृदय बताया गया है कि हृदय एक विशेष है ऐसा स्थान कि जहां पर रस जाता है और पूरे शरीर में वो पहुंच जाता है। आयुर्वेद की सूक्ष्मता आप देखिए, सुश्रुत संहिता में बताया गया है कि ये 24 धमनियां जो होती है वो रस को पूरे शरीर में ले जाती है। 24 धमनियां, 24 माने अलग अलग ट्रांसपोर्ट के जैसी व्यवस्था है, वो पूरे शरीर में रस को पहुंचाने का काम करती है। उसके मुख कैसे है, तो उसमें 10 है वो ऊर्ध्वमुखी है, 10 अधोमुखी है और 4 तिर्यकमुखी है। ऐसी 24 धमनियों का वर्णन सुश्रुत संहिता में आया हुआ है। वो पूरे शरीर में रस को पहुंचा देती है और रस गतो धातु है, यानी कि गति करने के अर्थ में ही रस का नाम है। आयु संस्कृत आप जानेंगे तो पता चलेगा, शब्द से ही वो पता चलता है कि किस अर्थ में किस शब्द का प्रयोग है। रस धातु, तो यह रस गतो, तो रस गति के अर्थ में है, तो पूरे शरीर में वो गति करता रहता है, पोषण देता रहता है, उसको कहते हैं रस, बराबर। अब वो रस पूरे के पूरे शरीर में कार्यरत होता है, पूरे शरीर में पहुंचा हुआ होता है। अब वो रस जो पेस्ट के रूप में शरीर मतलब ये बना, अब उसमें एक अग्नि होती है, वो रस होता है उसमें एक अग्नि होती है, उसको कहते हैं रसाग्नि, बराबर है। अब रसाग्नि से क्या होता है, रस के अंदर प्रोसेस होती है, रस के अंदर प्रोसेस वो अग्नि है, वो भाग करती रहती है। जैसे एक पानी आपने लिया है, गर्म किया, कचरे वाला पानी है, आपने गर्म किया, गर्म किया तो क्या हुआ, जो कचरा था वो जलने लगता है उसमें, यानी कि पानी प्योर होता जाता है, बराबर है। इसके लिए आयुर्वेद में जो दिव्यांबु है यानी कि आरोग्यांबु है उसका वर्णन दिया गया है। पानी को जलाने का, उठाने का, ये सभी प्रक्रियाएं हैं। तो वो क्या करते हैं, अग्नि जलाई, अग्नि जलाई तो क्या होगा, दो भाग पानी के हो गए, जो मल भाग था, बराबर है, वो एक तो जल गया, बराबर है, पानी प्योर हुआ, वो पानी प्योर रह गया, ताकि वो जो दूषित तत्व थे वो जल गए, ऐसा हम बताते हैं, बराबर है। दूसरा क्या हुआ, एक जो बाष्प थी वो निकल गई, वो निकलती रहती है, आपको पता है ऊर्जा के रूप में उसका रूपांतरण होता रहता है, बराबर है। सार भाग था पानी का वो रह गया वहां पर। उसी तरह रसाग्नि है, रस है, रस में क्या हुआ, एक तो सार भाग जो ये पानी जैसे उबाला हुआ पानी वहां रह गया है, वो यहाँ पर रस रह गया, बराबर है। फिर वहां पर जो अग्नि थी उसने जो मल निकाल दिया, एक प्रकार का जो वेस्ट था यहाँ पर वो जलाता है, वहां पर वो निकाल देता है, निकाल कर अलग कर देता है, वो ये मल भाग हो गया आंसू और लार के रूप में रस के मल को। ये रस किसी भी प्रकार के धातु को अग्नि अग्नि मानी है। अग्नि क्या करती है, उसके दो भाग में रूपांतर करती है। कौन से कौन से भाग में? एक सार भाग होता है और एक मल भाग होता है। मल भाग को कीट भाग भी कहते हैं, बराबर। अब ये सार भाग बचा है, जो एक व्यवस्थित फॉर्म बचा है उसका, उसके भी दो भाग होते हैं। एक तो सेफ के लिए, जो सेविंग के लिए अपने आप यहाँ पर रहता है, एक आगे धातु बनने के लिए चला जाता है और एक यहाँ पर उपधातु को पोषण देता है। ध्यान रखिए आयुर्वेद का ये सिद्धांत, एक धातु में एक अग्नि, वो अग्नि का कार्य क्या होता है? अग्नि का कार्य सार और मल को अलग करना, ये मल हो गया। अब सार भाग जो बचा वो तीन हिस्सों में बढ़ जाएगा। एक सार यहाँ रहेगा नंबर एक, बराबर, ये खुद है। दूसरा आगे की धातु को बनाने के लिए चला जाएगा, रॉ मटेरियल ये है, यहाँ से जो प्रोडक्ट बनती है वो नंबर दो हमने दिया है। और तीसरा जो होता है वो पोषण करने के लिए चला जाएगा, तो ये नंबर तीन, बराबर है। जैसे व्यक्ति अपने आप एक, हम धातु माने, मैं एक धातु हूँ मानो, तो मेरा परिवार जो है वो रक्त है, बराबर है। और तीसरे मेरे मित्र या अलग-अलग लोग, समाज के लोग हैं जिसको मैं दान देता हूँ, वो ये नंबर तीन है। आप समझ गए। तो पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले अपने लिए रखते हैं, बराबर है, पैसा अपने लिए रख लिया, फिर हम परिवार को देते हैं दूसरा, तो ये परिवार को दिया जिससे उत्तर की धातु बनती है, बराबर है। और तीसरा हमने जो थोड़ा बहुत था वो कहाँ रख दिया, दान के लिए, समाज में, मित्र में, लोन देने के लिए रख दिया, वो नंबर तीन है। एक दो तीन। और यहाँ पर का जो मल निकला वो अलग है, वो पहले ही निकल दिया था। जैसे टैक्स बाद होकर ही सब कुछ आता है, जैसे विदेशों में ऐसा होता है ना, हम तो यहाँ पे करते हैं, वो तो लोग काट कर ही लेते हैं, बराबर है, जैसे पहले ही टैक्स कट जाता है। उसी तरह से यहाँ पर रसाग्नि हुई तो पहले ही एक भाग निकल गया, अग्नि आई रसाग्नि से, रसाग्नि रस को जलाया तो मल भाग निकल गया, तो मल को तो गिनना ही नहीं है, वो पहले ही निकल गया। अब जो बचा उसके तीन भाग हुए, एक भाग जो रस रहा, दूसरा भाग रस से रक्त बना, उत्तर धातु बनी। तो उत्तर धातु कहाँ से बनती है, पूर्व धातु से बनती है। तो उत्तर धातु बनी, एक भाग यहाँ गया, ये परिवार है और ये मित्र वगैरह है, यानी कि उपधातु कहते हैं। उपधातु इसके लिए कहते हैं कि एक तो धातु जैसी होती है और ये धातु से पोषित होती है, पोषण पोष्य का सिद्धांत है, बराबर है। तो एक दो तीन आपको ये याद रखना है, बराबर है। अब रस से उपधातु के रूप में क्या बना है, तो स्तन्य और रज बनता है। देखिए रस का जैसा स्वरूप होगा उसी का स्वरूप ऐसा उपधातु का होगा, और मल होगा उसका भी ऐसा स्वरूप होगा, बराबर है। ये समझ लिया आपने। तो ये कहते हैं इसको धातु उपधातु मल।
धातु होती है रस, उसमें होती है अग्नि, वो अग्नि रस को जलाती है, उसको पहले मल अलग निकाल देते हैं, जो बचा उसको उत्तर धातु के रूप में एक भाग चला जाता है, एक भाग यहाँ होता है और एक भाग ये बनता है। शरीर की इतनी सूक्ष्म व्यवस्था के कारण ही पूरे के पूरा शरीर पोषित होता रहता है। इसके लिए आप उंगली को देखोगे, एक उंगली बड़ी और एक छोटी, ऐसा नहीं होगा। देखिए दोनों हाथ की उंगली देखिए, दोनों हाथ देखिए, आप में वजन कम हो जाए तो आप पूरे पतले पड़ोगे। ऐसा नहीं होगा कि एक हाथ पतला पड़ गया और एक हाथ ऐसा ही है, ऐसा नहीं होगा। पूरे शरीर में से समान रूप से मांस कम होगा। आप देखिएगा ये बराबर है, ऐसा नहीं होगा कि यहाँ तो मांस कट गया लेकिन नीचे नहीं घटा। ये स्ट्रक्चर कम ज़्यादा होगा लेकिन ये जो स्ट्रक्चर का जो डिज़ाइन है उसमें फ़र्क नहीं होगा। इसके लिए अस्थि धातु को पोषण देंगे तो एक उंगली बड़ी हो जाएगी और दूसरी छोटी रहेगी, ऐसा नहीं होगा। नाखून की समान वृद्धि से ही बढ़ेंगे। ये एक आश्चर्यकारक वस्तु है कि उंगलियों के नाखून, उंगली से पेशियाँ सब समान रूप से बढ़ती है। वो समान रूप से क्यों बढ़ती है? क्योंकि आयुर्वेद का ये धातु का सिद्धांत वहाँ काम करता है। आयुर्वेद के ऋषि मुनियों ने ये जान लिया कि शरीर में अंग उपांग, दिखने वाले अंग उपांग और नहीं दिखने वाले अंग उपांग जो अंदर है वो भी समान रूप से ही वृद्धि होती है, समान रूप से ही ह्रास होता है। ऐसा क्यों होता है? उंगली पतली पड़ गई तो केवल एक नहीं पड़ेगी, पूरी की पूरी उंगलियां पतली पड़ जाएगी। शरीर का वजन बढ़ गया तो पूरी की पूरी उंगलियां सही हो जाएगी। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आयुर्वेद का ये सप्त धातु का सिद्धांत वहां पर काम करता है। तो ये एक देख लिया हमने धातु, उपधातु और मल के रूप में। अब जो धातु होती है वो यहाँ पर रस धातु है, उसके बाद रक्त बनती है। उसका एक उदाहरण मैं आपको और बताता हूँ। जैसे गन्ने का रस है, गन्ने के रस से गुड़ बढ़ते हुए आपने देखा होगा, बिल्कुल गन्ने के रस के जैसी रस धातु गिनिए। अब वो रस धातु को आग आग में जलाया, मशीन की प्रोसेस की, उसमें हीटिंग दिया तो क्या होता है, रेड कलर का एक लिक्विड बनता है, आपको पता है। और रेड कलर का जो लिक्विड बनता है वो यहाँ पर रक्त के जैसा होता है। वहाँ पर आप रस देखेंगे गन्ने का, उससे कैसे लाल लिक्विड बनता है वो भी देखेंगे, कचरा दूर हो जाता है। यहाँ पर सेम रस से रक्त बनने की ऐसी ही प्रोसेस है, बराबर है। तो ये रस से क्या हुआ, रस धातु थी, वो रस धातु पूरे शरीर में थी, वो पूरे शरीर में से रक्त धातु यकृत और प्लीहा उसका स्थान माना गया है। वहाँ पर मतलब वहाँ पर कुछ रंजक पीत के साथ उसका संयोग हुआ और उसमें रक्त कण देने की तैयारी हुई, रक्त कण में रंजित कर दिया उसको, तो ये रक्त बना। उसका कारण ही लाल होने से ही उसका नाम रक्त पड़ा है। आयुर्वेद में उसका कलर जो है वो लोहित माना गया है, रक्त का कलर, और रंजित हुआ है इसके लिए उसको रक्त कहा जाता है। अब रस का यदि प्रमाण शरीर में माने तो नौ अंजलि प्रमाण माना गया है रस का पूरे शरीर में। रक्त का प्रमाण करीब करीब आठ अंजलि माना गया है। और आयुर्वेद की एक यूनिक कहे जाने वाली वस्तु है, एक यूनिक परंपरा है कि रक्त का प्रमाण, किसी का भी प्रमाण अंजलि के रूप में होता है। तो ये रक्त है वो आठ अंजलि प्रमाण पूरे शरीर में रहता है। आपने रक्त के बारे में जान ली। रक्त का महत्व देते बताते हुए सुश्रुत संहिता में बताया गया है, देहस्य रुधिरम मूलम रुधिरेणैव ही धार्यते तस्माद् यत्नेन संरक्ष्य रक्तम जीवम इति स्थिति ही, यानी कि रक्त ही जीव है, ऐसी स्थिति है, रक्त मूल है शरीर का, वो रक्त धातु है। तो ये रस धातु के बाद में रक्त धातु का क्रम आया। अब इसके लिए समझाने के लिए और एक उदाहरण चरक संहिता में दिया गया है, केदार कुल्य न्याय जिसको कहते हैं। केदार कुल्य न्याय कैसा होता है कि इसमें एक जो किसान होता है वो पानी भर देता है और पानी भर के दीवार कर देता है। ये इसमें पानी ओवरफ्लो हुआ कि वो दूसरे में चला जाता है, दूसरे में ओवरफ्लो हुआ कि तीसरे में जाता है। जब तक ये भरता नहीं है तब तक दूसरे में नहीं जाता है। उसी तरह से ये धातु जब तक पुष्ट नहीं होती है पूर्ण, तब तक ये धातु नहीं बनती है। ये धातु पूर्ण होने पर ये धातु बनती है और केदार कुल्य न्याय से ये धातु की हुई उत्पत्ति होती रहती है पूरी की पूरी धातु की, बराबर है। अब यहाँ से रक्त से रक्त बना, अब रक्त हुआ तो रक्ताग्नि रक्त में है, वो क्या करती है, रक्ताग्नि ने रक्त को जलाया जलाया, उसको मतलब हीटिंग दी, हीटिंग दी तो रक्त से मल दूर हो गया, उसको आर्तव कहते हैं, रक्त का मल। अब सार भाग रहा रक्त, प्योर रक्त रहा। प्योर रक्त से क्या हुआ, कंडरा और शिरा का निर्माण हुआ एक, और एक आगे मांस, मांस बनने के लिए चला गया रक्त। एक थोड़ा रक्त रहा, फिर मांस के लिए चला गया और फिर रक्त से ही कंडरा और शिरा का निर्माण हुआ। आप देख रहे, अब मांस बन गया। मांस को फिर मांसाग्नि अंदर है, मांस के अंदर मांसाग्नि है, बराबर है। ये मांसाग्नि है, उसको मांस को जलाया जलाया तो उसको सबसे पहले क्या हो गया, सबसे पहले उसका मल दूर हुआ। तो मल क्या होता है मांस का, मांस का मल है कर्ण, जिह्वा, नासिका का मल, जो यहाँ रेड कलर का निकलता है, कभी-कभी नाक में से निकलता है, कान में तो बिल्कुल साफ दिखाई देता है कि उसका कलर रेड है।
उसका कलर करीब करीब माउस के जैसा होता है। तो ये कर्ण जिह्वा के ऊपर भी कभी कभी हम देखते हैं, सलाइवा होती है वो नहीं, लेकिन एक एक लेयर जम जाता है, वो जिह्वा का मल और नासिका का मल कभी कभी रेडिश का जैसा निकलता है जमा हुआ, तो उसको नासिका का मल कहा जाता है। तो ये माउस में भी ऐसा हुआ, माउस फिर एक मल निकल गया कि दो भाग रहे, तो आगे एक तो खुद इसमें रहा, फिर मेद बनने के लिए चला गया एक भाग, एक भाग ये मित्र वगैरह को यानी कि उपधातु बनने के लिए बनने के लिए गया, वसा और त्वचा का निर्माण हो गया उससे, बराबर है। अब मेद की बात आई तो मेद में भी ऐसा हुआ, मेदा अग्नि ने फिर हीटिंग दी, उससे मल भाग दूर हो गया, उसको स्वेद यानी पसीना कहते हैं। फिर आगे सार भाग रहा, उसमें से आगे अस्थि बनने के लिए चला गया और एक उपधातु बनने के लिए गए गए जिसको स्नायु और संधि कहेंगे, बराबर है। फिर अस्थि धातु की बात आई तो अस्थि धातु ने अस्थि अग्नि से अस्थि धातु की प्रोसेस हुई, उसमें से मल भाग पहले निकला, उसको केश या नाखून कहते हैं, जो अस्थि धातु का मल है, बराबर है। इस तो कैल्शियम लेने से केश और नाखून में भी बढ़ोतरी हो सकती है, उसमें भी आ, मतलब वो भी मल है तो उसका भी पोषण हो सकता है, या तो उसमें फेरफार हो सकता है, क्योंकि अस्थि धातु से ही वो मल निकलता है। और आगे की धातु बनने के लिए एक भाग चला गया जो मज्जा बनी और एक दांत बन गए उससे उपधातु के रूप में। फिर मज्जाग्नि ने मज्जा के ऊपर प्रोसेस की, उसका मल भाग निकला जिसको त्वग और नेत्रमल कहते हैं, बराबर है। फिर सार भाग बचा, सार भाग में से ये सातवीं धातु बनी जिसको हम शुक्र कहेंगे, और एक भाग छोटा सा है वो उसमें रोम बन गए सारे शरीर के। तो ये मज्जा की उपधातु के रूप में यहाँ पर लिया गया। शुक्र का कोई उपधातु या तो मल नहीं है। तो ये पूरी की पूरी सप्त धातु के परिचय हमने देखा। तो सप्त धातु ये पूरे के पूरे आपको जानने को आ, मतलब एक आसानी से आपने समझ ली कि यह सप्त धातु की प्रोसेस कैसे होती है। अब आगे हम देखते हैं कि सप्त धातु और उसके कार्य क्या है। सबसे प्रथम रस है, बराबर है। तो रस के मुख्य कार्य क्या है और अन्य कार्य क्या है। पूरे शरीर में रस जाता रहता है, वो हमने देखा, पोषण करता रहता है, तो प्रीणन तृप्ति तर्पण, बराबर है, ये रस के कार्य देखे। अन्य क्या है, संतुष्टि और प्रसन्नता प्रदान करना, ये रस का कार्य है। और अगली धातु का जो पोषण होता है वो हमने देखा कि अगली धातु का पोषण करना भी रस का कार्य है। धातु और उपधातु में फर्क यही है कि ये धातु है उसकी उत्तर धातु का पोषण करती है, उपधातु में ऐसा नहीं होता है, तो उसको केवल धातु से दिया जाता है, उपधातु लेती है, उपधातु देती नहीं है। धातु में दोनों है कि धातु रस से रक्त बना तो रक्त से फिर रक्त धातु से मांस बना, तो उससे उत्तर धातु का पोषण होता है। अगली धातु का पोषण करना वो धातु का कार्य होता है, बराबर। एक सामान्य कार्य सब धातु का होता है, वो है उत्तर धातु का पोषण करना, यानी कि अपनी अगली धातु का पोषण करना।
फिर रक्त का देखें तो सभी अंगों को पोषण देने का कार्य है वो रक्त करता है, और रंग निखारना, इंद्रियों के ज्ञान को सहायता करना, वो भी रक्त का काम है। रक्त के बारे में मैं इतना बता दूं कि मॉडर्न का जो कंसेप्ट है, आयुर्वेद में रक्त को आठ अंजलि माना गया है। मॉडर्न में भी आज पाँच साढ़े पाँच लीटर पूरे शरीर में, पूरे शरीर में रहता ऐसा माना गया है। आप करीब करीब ये रक्त धातु को देखें तो अभी आठ अंजलि के रूप में यदि पुरुष को देखें तो करीब करीब 125 ml जितनी एक अंजलि का प्रमाण होता है, तो एक लीटर जितना हुआ प्रमाण शरीर में मुख्य खून का, रक्त का। और आज की परिभाषा में देखें तो पाँच लीटर या साढ़े पाँच लीटर बताया जाता है, उसमें 80% करीब करीब जल होता है, तो 20% यानी कि एक लीटर जैसा प्रमाण हुआ। तो आयुर्वेद के आचार्यों ने उस समय बता दिया था कि पूरे शरीर में मुख्य रक्त इतना होता है यदि पानी को बात किया जाए तो। तो यहाँ पर भी मॉडर्न साइंस में भी आज स्वीकृत हो गया है। तो रक्त का कार्य क्या हुआ? सभी अंगों को पोषण देना, सभी अंगों को पोषण देता है, इसके लिए रक्तम जीवमिति स्थिति ये सिद्धांत है। और रंग को निखारना, इंद्रियों के ज्ञान में आसानी रहे ऐसी ऐसा करना। फिर है मांस धातु। मांस धातु का काम मांसपेशियों का निर्माण करना होता है, बराबर है। हमेशा मांसपेशियों का निर्माण होता रहता है, इसके लिए करीब करीब 40% मांस पूरे शरीर में रहता है। आगे मांसपेशियों में लेपन और परी पूरे शरीर की सुरक्षा करना भी उसका कार्य होता है मांस धातु का। आगे देखते हैं मेद का कार्य। तो शरीर में चिकनाहट या गर्मी को लाना, वो मेद बनाए रखना गर्मी को, वो मेद का कार्य होता है, बराबर है। शरीर को शक्ति देना, दृढ़ता देना, स्थिरता देना, ये भी मेद के कार्य होते हैं, मेद धातु के, बराबर है। मेद के बाद क्रम आता है अस्थि का। तो अस्थि शरीर के ढांचे का निर्माण करना, क्योंकि आपको पता है स्ट्रक्चर अस्थि के बिना नहीं बन सकता है। हाँ, एक बात मैं यहाँ पर बता दूं, अनस्थि गर्भ का वर्णन सुश्रुत संहिता में आया हुआ। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि अनस्थि गर्भ रहता है तो बहुत दिनों तक वो स्ट्रक्चरल नहीं हो पाता है, तो मर जाता है। अनस्थि गर्भ का निर्माण करते वक्त महर्षि सुश्रुत ने बताया है कि जब दो स्त्रियों का समागम होता है, हालांकि ये धर्मशास्त्र की दृष्टि से विरोध है, वो कभी-कभी ऐसा होता है कि दो स्त्रियां जब समागम करती है तो स्त्रियों में भी एक शुक्र माना है, लेकिन वो शुक्र प्रजोत्पादन के लिए सक्षम नहीं होता है पूर्ण प्रजा के लिए। तो दोनों स्त्रियों का जब समागम होता है तब क्या होता है, शुक्र स्रवित होता है और वो शुक्र मतलब एक शुक्र का भाग और उससे एक दूसरी स्त्री को गर्भ रहता है। अब वो गर्भ अनस्थि गर्भ के रूप में महर्षि सुश्रुत ने वहां पर वर्णन दिया है कि वो जीता नहीं है लेकिन रहता है, वो च्युत हो जाता है, स्ट्रक्चर नहीं हो पाता है, क्योंकि उसमें अस्थि नाम की धातु नहीं होती है, उसको कहते हैं अनस्थि गर्भ। और आपको जानकर हैरानी होगी, मेंसिस के समय पर यदि समागम किया जाए तो भी ये आजकल जो लोग यूट्यूब पर वीडियो बनाते बनाते बता देते हैं और उसको न तो कोई एनाटॉमी का ज्ञान है, न तो फिजियोलॉजी का ज्ञान है, और केवल और केवल वो बकवास करते रहते हैं शरीर शास्त्र के नाम पर और अलग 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 उटपटांग बातें वहाँ पर बताते रहते हैं। तो युवा वर्ग वो सुनता है तो हानि कहाँ होती है कि खास करके मेंसिस के समय पर भी जो समागम जो करते हैं उसमें गर्भ रहने की संभावना नहीं होती है, लेकिन मानो कि गर्भ रह गया तो महर्षि सुश्रुत के अनुसार उसको भी अनस्थि गर्भ होता है। अस्थि बिना का केवल पिंजरे जैसा एक शरीर रहता है। अब उसको वो जिंदा नहीं रह सकता है, तो वो जीव को लाना पूरे कुदरत की प्रोसेस में, और उसके बाद या तो उसको गर्भच्युति हो जाती है, गर्भस्राव हो जाता है, या तो उसको गर्भस्राव कराना पड़ता है। तो ये पूरे के पूरे अनस्थि गर्भ की व्यवस्था, अनस्थि गर्भ का कंसेप्ट आयुर्वेद का है। तो उसमें सभी जगह एक ही है, स्ट्रक्चर नहीं दे नहीं होता, इसके लिए वो टिकता नहीं है। तो पूरे शरीर का ढांचा देने का काम, आकार निर्धारण करने का काम कौन करता है? अस्थि करता है। अब आई मज्जा की बात। मज्जा क्या करती है? हड्डियों को मजबूत बनाने का काम, बराबर है, वो मज्जा करती है। हड्डियों के बीच बोन मेरो का निर्माण करने का काम भी मज्जा का है। तो majja dhatu ये हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करती रहती है। आगे मज्जा के बाद आता है शुक्र, बराबर, वो प्रजनन क्षमता, समागम शक्ति को बढ़ाता है शुक्र। शुक्र के बारे में तो आयुर्वेद में बताया गया है कि आर, आहारस्य परम धामम शुक्रम तद्रक्ष्यमात्मनः, बराबर है। तो शुक्र की रक्षा करना वो परम कर्तव्य हमारा है, ऐसा माना गया, क्योंकि ये सेनापति है। आप देखिए, आहार यहाँ पर लिया तो रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा से लेकर शुक्र बना अंतिम। अंतिम आहार का प्रयोजन क्या हुआ? यहाँ पर हुआ, बराबर। तो आहारस्य परम धामम, यानी कि अंतिम निर्माण क्या हुआ? परम धाम, अंतिम क्या आ गया? शुक्र। इसके लिए उसको बचा कर रखना है। क्यों? तो बताया गया आहारस्य परम दानम धामम शुक्रम तद्रक्ष्यम आत्मनः, बराबर। तस्य क्षये बहून रोगान मरणम वा प्रयच्छति, उसके क्षय से, बराबर है, बहून रोगान यानी कि बहुत प्रकार के रोग हो सकते हैं शुक्र के नाश से, मरणम वा प्रयच्छति मतलब मरण भी घटित हो सकता है शुक्र के नाश से। इसके लिए आयुर्वेद में एक तो ये उत्तरोत्तर धातु का जो है वो न्याय है, उससे बनती है, लेकिन इसमें अपवाद भी है। कोई कोई आहार द्रव्य सीधी धातु को बनाता है, इसके लिए दूध गाय का है वो सीधी शुक्र धातु का निर्माण करता है, बाईपास होकर यहाँ से, बराबर है। मानो सीधा पिया तो रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा से लेकर शुक्र नहीं बनेगा, सीधा शुक्र बनेगा उससे। कोई द्रव्य ऐसा है जो सीधा शुक्र को बनाता है। इसके लिए युवा लोग आज दूध घी छोड़ रहे हैं, वेगन के नाम से या फिर नेचुरोपैथी के नाम से या और कोई मतलब नई नई विचारधारा, कच्चा खाओ रस पियो, उसको शुक्र का कुछ पता नहीं है। बड़े लोगों के लिए ये बराबर है, दूध का नहीं पीना, वेगन की विचारधारा या तो फिर दूध के बारे में। लेकिन वो लोग धातु का शुक्र का क्षय तो करते रहते हैं, लेकिन शुक्र के लिए कोई औषधियाँ नहीं लेते, तो कच्चे पा कच्चे पर्णों से शुक्र नहीं बनता है। कोई फ्रूट के जूस से या तो उससे शुक्र की उत्पत्ति नहीं इतनी होती है, वो तो प्रोसेस से जाएगी, लेकिन वो तो बेचारा जानता नहीं है, तो युवा अवस्था में गृहस्थ जीवन में समागम करता रहता है, तो नाश करता रहता है शुक्र का, लेकिन शुक्रवर्धक वाजीकरण औषधियाँ नहीं लेता है तो शुक्र बनना मुश्किल होता है। तो यहाँ पर बताया गया है कि तदक्षये बहुन रोगान मरणम वा नियच्छति, मरण को घटित हो सकता है। इसके लिए शुक्र के लिए युवा लोगों को दूध और घी जैसी वाजीकर औषधियाँ लेना, वाजीकर आहार लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये शुक्र आहार का परम धाम गिनाया गया है, अंतिम स्वरूप जो गिनाया गया है तो वो ये है। और उससे प्रजनन क्षमता या समागम शक्ति और अन्य कार्य है वीरता, निडरता, पराक्रम, शौर्य वगैरह शुक्र से आते हैं, बराबर है। इसके लिए आयुर्वेद में जितनी प्रशंसा शुक्र की है शायद और किसी धातु की प्रशंसा नहीं की है। तो ये सप्त धातु और उसके कार्य हमने जान लिए हैं। अब आगे हम देखते हैं कि सप्त धातु वृद्धि और कमी के लक्षण। जैसे रस धातु है वो वृद्धि हो गई तो उसके लक्षण क्या होंगे। रस धातु बन गई, ज़्यादा हो गई, यानी कि रस का पूरा पोषण मतलब पूरी की पूरी प्रोसेस नहीं हुई आगे रक्त में, तो रस बढ़ गया, रॉ मटेरियल बढ़ गया, मशीन खराब हो गया, तो आगे क्या नहीं बना सकते हैं, तो ये बढ़ जाती है, बराबर है। पूर्व धातु बढ़ जाती है जब आगे की प्रोसेस बरोबर नहीं होती है तब तब क्या हुआ, रस बढ़ गया तो कफ के प्रकोष्ठ समान लक्षण, कफ बढ़ गया है ऐसा जैसा लगता है, इसी तरह से रस बढ़ गए तो पाचन में कमी आएगी, जी मचलने लगेगा, ज़्यादा लाड़ बनेगी, बराबर है। ये रस के वृद्धि के लक्षण है। कब होती है वृद्धि, आगे की धातु बनती नहीं है तब। जैसे आप मानो कि एक ट्रैफिक है, उसमें गाड़ियाँ जा रही है, जा रही है, जा रही है, जा रही है, कोई तकलीफ नहीं, लेकिन मानो एक गाड़ी यहाँ रुक गई, रुकने से क्या हो गया, ये गाड़ी रुकेगी तो पीछे वाली सब गाड़ियाँ रुक जाएगी, बराबर है। तो ये रुक गई तो इसके पहले वाली रुक गई, तो यहाँ पर हमने रस से रक्त बनने की जो प्रोसेस थोड़ी मंद हो गई कि रस ज़्यादा हो गया, रक्त नहीं बन रहा है तो रस ज़्यादा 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 हो गया, ज़्यादा हो गया तो ये सब होंगे।
फिर इससे उल्टा भी कभी होता है, आहार इतना प्रमाण में नहीं लिया, बहुत उपवास किया, बहुत उपवास किया तो जितना थोड़ा रस बना था वो सभी रक्त में परिणमित हो गया, क्योंकि रक्त की भी जरूरत है। बहुत मांग आ गई, थोड़ा माल दिया तो चला गया, वापस वो ओला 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 सब जगह से मांग आ गई। अब रस तो है नहीं शरीर में, तो क्या होगा, रस की कमी हो जाएगी, क्षय हो जाएगा। रस की कमी होगी तो क्या लक्षण होंगे, देखिए आप उपवास करते हैं तो ये ध्यान रखना है खास, आयुर्वेद की दृष्टि से ही आपको उपवास करना है। मन चाहे ऐसे उपवास नहीं करने हैं, मन चाहे ऐसी डाइटिंग नहीं करना है। शरीर शास्त्र को, आहार शास्त्र को ध्यान में रखते हुए ही आपको डाइटिंग या उपवास करना है, न तो रस का क्षय हो जाएगा। रक्त जरूरी है, उतना रस वहां चला जाएगा, यहाँ बैलेंस नहीं रहेगी, बैलेंस नहीं रहेगी तो क्षय होगा। तो क्या होगा आप देखिए, मुंह सूखना हो जाएगा, दिल में दर्द होगा, धड़कन तेज हो जाएगी, थकान लगेगी, रूखापन होगा, तेज सांसें चलने लगेगी। आप ज़्यादा उपवास यदि करेंगे तो ये सारे लक्षण आप में दिखेंगे। तो आपको मानना है कि मेरे शरीर में रस की कमी हो गई है, बराबर है। कभी एक्सीडेंट होता है तभी भी ऐसा होता है, क्योंकि खून बहुत निकल जाता है तो पूरा रस खून बनने में लग जाता है, तो शरीर में स्वाभाविक रस नहीं रहता है, तो ये सब होता है। ज़्यादा खून निकलने पर रस ज़्यादा मांग करता है खून बनने के लिए, वो खून बनने के लिए रस ज़्यादा जाता है, तो रस जो बैलेंस में होना चाहिए वो बैलेंस नहीं रहती है, इसके लिए ये लक्षण होते हैं। अब देखते हैं रक्त, रक्त वृद्धि हो गई, आगे की प्रोसेस नहीं हुई मांस बनने की, अग्नि मंद हो गई, रक्त की वृद्धि हो गई, रक्त की वृद्धि हुई, त्वचा और आंखों में लालिमा दिखाई देना, लाल हो जाएगा क्योंकि रक्त बढ़ गया, बराबर है। फिर ये ऐसा कब होता है, जब रक्त से मांस बनने की प्रोसेस कुछ डिस्टर्ब हो जाती है तब ऐसा होता है, बराबर है। यहाँ पर रेड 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 दिखाई देता है, चर्म के रोग हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि मांस बनने की प्रोसेस डिस्टर्ब हो गई अग्नि के कारण, बराबर है। अब ये वृद्धि हो गई तो ये दिखाई देगा। अब कभी-कभी उल्टा होता है, क्या होता है कि मांस की कमी हो जाती है शरीर में, तो मांस की कमी या उत्तर धातु की कमी होने के कारण ये पूरा का पूरा रक्त है वो मांस बनने के लिए चला जाता है, तो यहाँ रक्त नहीं रहता है, जो स्टॉक होना चाहिए यहाँ पर वो नहीं रहता है, वो नहीं रहता है तो कमी होती है। तो ये क्या होता है उसके लक्षण तो देखते हैं, रक्तवाहिनी या कमज़ोर होना, अम्लीय ठंडी चीज़ें अच्छी लगना, बराबर, त्वचा की चमक फीकी पड़ जाती है क्योंकि पूरा रक्त है वो मांस बनने के लिए चला गया, मांस की ज़रूरत शरीर को है इसलिए। अब मांस की बात हम बताएं तो मांस में भी ऐसा होता है कि वो वृद्धि हो गई कभी मांस की, बराबर है, तो मांस की वृद्धि होने पर क्या होता है, मोटापा हो जाता है। वो क्यों होता है? क्योंकि आगे जो धातु है, बराबर है, तो ये धातु बनने के लिए जो प्रोसेस है वो प्रोसेस डिस्टर्ब हो गई, डिस्टर्ब हो गई तो मांस बढ़ गया, मांस बढ़ गया तो गर्दन, हिप्स, गले, जांघों, पेट, छाती आदि अंगों में मोटापा महसूस होता है, शरीर का मांस व वजन बढ़ जाता है, भारीपन महसूस होता है, सुस्ती रहती है पूरे शरीर में, बराबर, मांस बढ़ गया तो।
बराबर है। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि मेद कमी हो जाती है तो मांस पूरा मेद के लिए चला जाता है, तो मांस कम हो जाता है शरीर में से, तो उसका स्टॉक नहीं रहता है, तो क्या लक्षण मिलते हैं? शरीर में रूखापन आ जाता है, चुभने जैसा दर्द होता है, रक्तवाहिनियाँ कमज़ोर हो जाती है और दुर्बलता लगती है, बराबर है। अब मेद की बात आती है। मेद की बात तो आपको पता ही है, आज सब लोगों को ये परेशानी है ही है, पर तो भी मैं बता देता हूँ क्या होता है। मेद अस्थि के लिए चला जाता है कभी-कभी, मतलब मेद है वो यहाँ पर मेद है, अग्नि मंद हो गई कि आगे की प्रोसेस कम हो गई तो मेद जमा होने लगा, ज़्यादा हो गया, ज़्यादा हो गया कि गले की ग्रंथियों में बढ़ोतरी, पेट का आकार बढ़ना, थकान होना, स्तन और पेट लटक जाना और शरीर में से दुर्गंध आना, यह मेद की वृद्धि के लिए होता है। बराबर कमी हो गई मेद की तो आंखें मुरझाना, बालों और कानों में रूखापन, प्लीहा में वृद्धि, पेट शरीर के बाकी के अंगों को पतला हो जाना, ऐसा होता है। आगे हम देखते हैं अस्थि की, तो अस्थि की वृद्धि हो गई, यदि अस्थि की आगे की प्रोसेस डिस्टर्ब हुई तो अस्थि धातु की वृद्धि हो गई तो अस्थियों का आकार, बाल, नाखून में तेजी से वृद्धि होने लगती है, हड्डियों और दांतों में दर्द, दाढ़ी मूछ में विकृति हो जाती है। अब कभी-कभी ऐसा उल्टा होता है कि अस्थि सब धातु मज्जा होने में चली गई तो यहाँ स्टॉक नहीं रहता है तो कमी हो जाती है। कमी होने पर दांतों नाखून में टूटना, रूखापन, झड़ना, बालों का, हड्डियों का कमज़ोर होना, बराबर है, जोड़ों में दर्द, हड्डियों में दर्द होना, ये सब होता है। मज्जा की भी बात ऐसी ही है, मज्जा की वृद्धि हो गई तो क्या हो गया, आंखों में भारीपन, अंधेरा छा जाना, चक्कर आना, हड्डियों और जोड़े में बड़े बड़े फोड़ा फुंसियाँ हो जाना, ये सब होता है। और कम हो गई मज्जा तो हड्डियों को खोखलापन, जोड़ों का दर्द, चक्कर आना, आंखों में अंधेरा छा जाना, ऐसा होता है। फिर शुक्र, शुक्र शुक्र की यदि वृद्धि हो गई, बराबर है, तो क्या होगा, काम वासना बढ़ जाती है, आकर्षण विपरीत लिंग का बढ़ जाता है, मैथुन इच्छा बार बार होती है, बराबर है, तो अधिक मात्रा में स्राव हो जाता है। और शुक्र अधिक बढ़ गया तो शुक्राश्मरी जिसको कहते हैं, एक प्रकार की पथरी शुक्र की हो जाती है जमकर, बराबर है। तो ये शुक्र ज्यादा हो गया तो ये, लेकिन उसका ऊर्ध्वगमन नहीं हुआ तो ये होता है। इसके लिए इसका मतलब नहीं है कि आप शुक्र को निकाल दो, तब तो बहुत हानि होगी, बराबर है। तो शुक्र को बैलेंस रखो, तो क्या करना है उसके लिए हम बताते हैं। शुक्र की कमजोरी हुई, बहुत शुक्र को बहा दिया तो कमजोरी शुक्र क्षय होता है, और इसमें शरीर में कमजोरी, मुंह का सूखना, एनीमिया, थकान, नपुंसकता, अंडकोश में तेज दर्द, लिंग में जलन, ये सब हो सकता है। तो ये पूरे के पूरे सप्तधातु की वृद्धि और कमी के लक्षण बताए। अब हम देखते हैं सप्तधातु के रोग और उसके उपाय। तो हम देखते हैं कि सप्तधातु असंतुलन होने से रोग क्या होंगे और उसके उपाय क्या है। तो यहाँ पर रस धातु है, उसका असंतुलन होने से क्या क्या होता है वो तो हमने पहले देख लिया, तो भी हम अभी देख लेते हैं। भोजन में अरुचि होनी, सलाइवा बराबर नहीं बनेगी, बराबर है, रस ज्ञान नहीं होगा, तंद्रा में व्यक्ति रहेगा, बराबर, अंगमर्द होगा, श्रोत्रावरोध होगा, हृदय रोग हो सकता है, पांडु हो सकता है उसको, बराबर, ये सब रस के असंतुलन से होगा। उपाय क्या करे तो यहाँ पर चरक संहिता में बताया गया है, रसजानाम विकाराणाम सर्वम लंघनम औषधम। रसज विकार से लंघन यानी कि दस प्रकार का जो लंघन है वो आप उपवास मत समझ लेना, उपवास इसका एक भाग है, लेकिन दस प्रकार का जो लंघन है उसके ऊपर हमारा वीडियो भी है, वो दस प्रकार का लंघन इसमें परम औषधम बताया गया है। रसजानाम विकाराणाम सर्वम लंघनम औषधम, जो रस को अग्नि देकर व्यवस्थित रूप से प्रोसेस उसकी ठीक करता है, आम को जला देता है, तो आम पाचक औषधियाँ भी वहाँ पर लेने को बताई गई है। अब आगे आते हैं रक्त में। रक्त के असंतुलन से रक्त की सारी बीमारियां होती है, यहाँ तक कैंसर भी हो सकता है, रक्त प्रदर हो सकता है, पेट में गांठ इत्यादि हो सकता है, बराबर है। अब रक्त के लिए उपाय क्या बताया है चरक संहिता में, विरेकम उपवासंच श्रावणम शोणितस्य च, यानी कि रक्त मोक्षण नाम की जितनी क्रिया है वो कराना, विरेकम विरेचन कराना, उपवास करना, बराबर है। तो ये सभी वहाँ पर रक्त संबंधित बीमारियों में यानी कि रक्त धातु के असंतुलन होने असंतुलन होने पर ये करना है। अब देखते हैं मांस धातु का असंतुलन होने पर क्या होता है। मांस धातु का असंतुलन होने पर मांस संघात अधिमांस, बराबर है, मांस के ऊपर मांस होना, अर्श, बराबर है, पाइल्स जैसे रोग होना, भगंदर होना, गलशुंडी, उपकुश, जीभ तलवे गले में गांठें हो जाती है, मांस की गांठें जिसको बताया जाता है वो हो जाती है, शरीर का कमज़ोर हो जाना इत्यादि लक्षण प्रकट होते हैं। अब उसका उपचार क्या करें तो यहाँ पर बताया है मांसजानाम तु संशुद्धि क्षत्र क्षार अग्नि कर्म च, ऐसा कुछ भी हुआ तो अग्नि कर्म क्षार कर्म, जैसे पाइल्स हो गया तो ये आ, आ, जो है वो आ, ये सारे जो रोग होंगे मांस के असंतुलन से, तो ये यहाँ पर रोग है पूरे, ये रोग होंगे तो उसका आ, आ, या तो शस्त्र कर्म या क्षार कर्म या अग्नि कर्म से मांस की विकार को ठीक करे। मांस जानाम तो संशुद्धि शस्त्र क्षार अग्निकर्म च। और आपने यदि ये नहीं जाना है तो एक बार आयुर्वेद का अग्निकर्म का कंसेप्ट जान लीजिएगा। क्षार कर्म क्या होता है, क्षार सूत्र क्या होता है, वो भी आप एक बार जान लीजिएगा। तो वो बहुत ही उत्तम एक क्रियाएं है जो पूरे के पूरे शरीर में मांस की विकृति को ठीक करती है। अब आगे देखते हैं मेद।
मेद के असंतुलन होने से इतने विकार, मतलब इतने रोग हो सकते हैं हाथ पैर में। और ये सब होंगे ऐसा ज़रूरी नहीं, इसमें से दो तीन पाँच कितने भी हो सकते हैं अपने शरीर के हिसाब से। हाथ पैर में जलन, बालों का जलना, मुंह गला तलवा सूखना, अति प्यास लगना, मूत्र विकार होना, मेद का अर्बुद यानी कि गांठें हो जाना, ऐसा होता है। उसमें यहाँ पर मेद की विकृति में बताते हैं कि या क्या करे। गुड़ुचि भद्रमुस्ता नाम प्रयोगस त्रिफलस तथा तक्रारिष्ट प्रयोगस्य प्रयोग माक्षिकस्य च। मेद की कोई भी प्रकार की विकृति हो, अभी हम हमारे बहुत जगह देखते हैं कि फैटी शरीर हो जाता है, बढ़ जाता है, मेदो विकृति हो जाती है, बराबर है। तो ये मेद विकृति में चरक संहिता में बताया गया है गुड़ुचि भद्रमुस्तानाम प्रयोग त्रिफल, त्रिफला का प्रयोग करे, बराबर, गुड़ुचि का प्रयोग करे। और आसान प्रयोग सबसे है वो तक्रारिष्ट का प्रयोग है, इसलिए बताया तक्रारिष्ट प्रयोगश्च प्रयोगो माक्षिकस्य च, सुवर्ण माक्षिक भस्म का प्रयोग करना बहुत उत्तम बताया गया। तक्रारिष्ट तो अद्भुत दवाई है, ग्रहणी संग्रहणी और खास करके जिसका बड़ा शरीर है, मेद जम गया है, मेद की विकृति आ गई है, फोड़े फुंसी हो रहे हैं, गांठें हो रही है, पाचन क्रिया बराबर नहीं है, तो आयुर्वेद का तक्रारिष्ट अद्भुत है। उसमें गाय के दूध की छाछ को सुबह सुबह ही बिलोना करके उसको अलग रखी जाती है। उसके बाद ज़मीन के अंदर उसको एक महीने तक निर्वात स्थान में रखा जाता है कुछ औषधियाँ डालकर। उसके बाद उसको देखा जाता है कि फर्मेंटेशन जब बंद हो जाता है तब उसकी एक विशेष प्रक्रिया है देखने की कि फर्मेंटेशन बंद हो गया अंदर, तब उसको लिया जाता है, छाना जाता है और वो पूरे के पूरे जीवन भर बिगड़ता नहीं है, नो एक्सपायरी, तक्रारिष्टम की कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। तो ये तक्रारिष्ट पेट के रोगों में, छाती के रोगों में और पित्त के रोगों में, खास करके मेद के रोगों में जिसका वजन ज़्यादा है उसको बैलेंस करने में बहुत उत्तम दवाई है। संस्कृति आर्य गुरुकुलम सालों से उसी तरह का तक्रारिष्ट बनाता है। शायद ही भारत भर में या विश्व भर में कोई ऐसा तक्रारिष्ट बनाता होगा कि सुबह ही सूर्योदय के पहले का बिलोना, उससे ली गई छाछ, वो छाछ में भी विशेष औषधियों का संयोजन और उसको भूमिगत करके उसके बाद प्रोसेस करके ही उसको तक्रारिष्ट बनाया जाता है। तो एक औषधि को बचाकर संस्कृति आर्य गुरुकुलम ने रखा है, वो है तक्रारिष्टम। तो ये तक्रारिष्ट का प्रयोग ग्रहणी संग्रहणी जैसे कई विकारों में अद्भुत परिणाम दे सकता है, अद्भुत परिणाम लाता है। तो ये मेद के बारे में बताया। अब देखते हैं अस्थि के बारे में। अस्थि, अस्थि के असंतुलन, अस्थि धातु के असंतुलन, दंतशूल, अस्थि भेद, कुनक, नाखून का पकना, हड्डियों दांतों का कमजोर हो जाना, हड्डियों दांतों में दर्द होना, दाढ़ी मूछ के रोग, केश विकार, बालों का झड़ना, ये सभी होता है। इसके लिए क्या उपाय करें? अस्थ्याश्रयाणाम व्याधीनाम पंचकर्माणि भेषजम, यानी कि अस्थि विकारों में सबसे उत्तम जो कोई है तो चरक संहिता में बताया गया है अस्थ्याश्रयाणाम व्याधीनाम पंचकर्माणि भेषजम। पंचकर्म सबसे उत्तम है। और भी बहुत सारी दवाई जैसे गोदंती भस्म और आयक मोती का चूना है, वो अस्थि पोषक श्रेष्ठ है। इसके लिए संस्कृति आर्य गुरुकुलम कैल्शियम ड्रॉप्स जो बनाता है वो अस्थि धातु को पोषित करने के लिए सबसे उत्तम माना गया है मोती का चूना। और मोती के चूने से ही वर्षों से वो अस्थि धातु को पोषण देने के लिए अद्भुत जो एक दवाई है या तो एक टॉनिक है वो है कैल्शियम ड्रॉप्स, वो बनाता है सालों से। आगे देखते हैं मज्जा। तो मज्जा की विकृति हुई, मज्जा का असंतुलन हुआ तो हड्डियों में खोखलापन, ऑस्टियोपोरोसिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जोड़ों के दर्द, वो सभी होते हैं। मज्जा के लिए क्या करें? मज्जा के रोगों के लिए तो मज्जा संबंधित रोगों के लिए उपाय बताया गए हैं जो चरक संहिता में, मज्जा शुक्र समुत्थानाम औषधम स्वादु तिक्तकम, बराबर है। तो मधुर और कड़वे रस वाला मतलब जो है औषधियाँ लेना और अन्नम व्यायाम शुद्धि काले च मात्रया, मात्रावत आहार करना, व्यायाम करना, बराबर है। तो ये सभी उसमें बताया गया है मज्जा विकृति के लिए। और अंतिम शुक्र के लिए भी यही बताया गया है। तो मज्जा शुक्र दोनों साथ में लिया है। यहाँ पर नपुं शुक्र धातु का असंतुलन होने से नपुंसकता, शुक्राश्मरी, शुक्रमेह, शुक्र दोष, गर्भ रह गया तो गर्भस्राव की भीति, अपंग या विकृत बच्चे का जन्म, ये सब शुक्र विकृति के कारण होता है। इसके लिए गर्भ संस्कार कराना बहुत आवश्यक है। हम सब लोगों को बताते हैं कि आप शुक्र शुद्धि पहले कराइए। शादी होने के बाद तुरंत ही पंचकर्म वगैरह से शुक्र शुद्धि कराए और उसी के बाद गर्भ रखे, नहीं तो आगे आने वाले जो बच्चे हैं या अपंग या विकृत बच्चे हो सकते हैं शुक्र क्षति के कारण। तो ये शुक्र शुद्धि के लिए तो बहुत बड़ा आयाम है गर्भ विज्ञान और गर्भ संस्कार का। इसके लिए हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियोस भी है शुक्र के लिए, मतलब गर्भ संस्कार के संबंध में, वो भी आप देख सकते हैं। तो ये शुक्र शुद्धि करनी बहुत आवश्यक है, खास करके जब भी गर्भ धारणा का प्रसंग आए तब। अब देखते हैं हम कि ये सात धातु ये हमने देख ली। सात धातु के फल रूप में जैसे हमने देखा था तो एक ओज का कंसेप्ट आया है। ओज क्या होता है चलिए हम जानते हैं और उसके बारे में हम थोड़ा डिटेल पता करते हैं। शुक्र धातु तक ये हमने देख लिया, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र, ये सात धातु ये देखी। सात धातु की सारी की सारी प्रोसेस देख ली। अब सात धातु के बाद यहाँ पर रस का सार क्या है, तो ये रस का सार जो होता है वो एक रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र का सार है वो ओज है। तो ये सप्त धातु का जो सार रूप में है वो ओज है, बराबर है। तो यहाँ पर ओज जो होता है वो सप्त धातु के सार रूप में होता है। जैसे रस से, रक्त से, मांस से, मेद से, अस्थि से, अस्थि में जो सार निकला, बाष्प बन गई, वो है ओज। एक उदाहरण से ओज को मैं समझाता हूँ तो आपको आसानी रहे। जैसे पानी को हम गर्म करते गर्म करते गर्म करते तो पानी रहता है, बाकी सब कुछ रहता है, एक बाष्प बन जाती है। जो बाष्प बन गई वो ओज है। यहाँ पर धातु की बाष्प बन गई, बराबर, एक फॉर्म बदल गया। तो ये धातु होने पर भी धातु नहीं है, इसके लिए आयुर्वेद में इसको सप्त धातु में माना माना नहीं, धातु होने पर भी धातु से अलग है क्योंकि उसका फॉर्म अलग है। जैसे कि पानी को जलाया, उसके बाष्प बन गई। अब बाष्प पानी है तो जवाब आएगा बाष्प पानी है, बाष्प पानी नहीं है, क्योंकि गुण पानी के नहीं है उसमें। जो बाष्प हो गई वो उड़ने वाली है, पानी यहाँ रहने वाला है। तो जो बाष्प हुई वो आयुर्वेद का ओज धातु का सार है, सप्त धातु का सार यानी कि ओज, तो बाष्प के जैसा ये है, बराबर है। अब देखते हैं कि ओज पूरे शरीर में व्याप्त है। ओज के दो प्रकार है, बराबर है, एक पर ओज है, एक अपर ओज है। ये दो प्रकार से आयुर्वेद में बताया गया है, पर ओज और अपर ओज, बराबर है। तो पर ओज है वो हृदय में रहता है, यहाँ पर देखिए, यहाँ ये अष्टबुंद ही रहता है यहाँ पर, और वो नाश होने से मृत्यु तक घटित हो सकती है, बराबर है। और जो अपर ओज है वो अर्धांजलि होता है, वो पूरे शरीर में रहता है। अब ओज की वृद्धि जब होती है, ओज बराबर रहता है पूरे शरीर में, सप्त धातुएं बराबर बनने लगती है और ओज बराबर रहता है, तो क्या होता है? तुष्टि, पुष्टि, बल, प्राणवान देह, धातु की स्थिरता, स्वर वर्ण का प्रसादन, प्रतिरोधक क्षमता का अद्भुत कार्य क्षमता और प्रभावशाली व्यक्तित्व घटित होते हैं ओज के। इसके लिए शब्द आया है ओजस्वी, ओज वाला, बराबर है। तो ये ओज, ओज यहाँ पर हृदय में रहता है और वो आठांजलि प्रमाण पर ओज है, अपर ओज पूरे शरीर में रहता है, अर्धांजलि प्रमाण में रहता है। ओज बराबर रहा तो ये सब होता है। क्या करता है ओज? तो रस धातु, रक्त धातु, ये पूरी की पूरी धातु की प्रोसेस को ठीक करता है, बराबर है। तो ये एक बन गया। अब ये ओज जब बराबर रहता है और एक ही धातु या धातु न कहे तो ओज कितना भी बढ़े कोई नुकसान नहीं है, लाभ ही लाभ होता है, बराबर है। धातु बढ़े घटे तो लाभ और नुकसान होता है, ओज बढ़े घटे तो लाभ नहीं, क्योंकि वो धातु के जैसा इसका फॉर्म नहीं है। मैंने बताया बाष्प के जैसा फॉर्म है, शक्ति में रूपांतरित हो चुका है ये।
जब वस्तुएं द्रव्य के रूप में रहती है तब वो बढ़ती है घटती है तो जगह घेरती है, दूसरे को दूसरे की जगह खुद ले लेती है तो हानि होती है। ओज शक्ति में रूपांतरित हो गया है तो वो बढ़े तो उसके कोई हानि नहीं है। आगे देखते हैं ओज की कमी हो जाए तो क्या होता है। भय, चिंता, दुर्बलता, ध्यान भग्नता, इंद्रियों की व्यथा, कांतिहीनता, ग्लानि, रुक्षता, प्राकृत कर्मों का ह्रास, दुर्बल व्यक्तित्व घटित होता है, हिम्मत नहीं होती है, बिल्कुल निराशा छा जाती है, आत्महत्या के विचार आते हैं। ये सब ओज क्षय के लक्षण है। तो आयुर्वेद में ओज का ये स्थान बराबर हृदय बताया है। इसके लिए आयुर्वेद में मद्यपान का मना किया गया है। दो वस्तु ऐसी, एक मद्यपान व्यक्ति करता है तो मद्य ओज के दस गुण बताए हैं, ये दस गुण से विपरीत गुण मद्य के हैं। मद्य ये दसों गुणों का ह्रास करता एक साथ। दारू पिया तो ओज का नाश होता है, तो ओज के दसे दस गुणों का कोई एक नाश करने वाला है तो दारू है। इसके लिए आयुर्वेद में दारू की सख्त मनाही की गई है। आयुर्वेद जैसी पद्धति में, आयुर्वेद जैसे विज्ञान में दारू को इसलिए नहीं मना किया गया कि वो नशा करता है, लेकिन आ, इसलिए मना किया गया, आयुर्वेद में कुछ औषधि ऐसी बताई है जो नशा करती है तो भी लेने का बताया है, क्योंकि उससे लाभ होते हैं। दारू तो इतना खराब है कि दारू ओज का नाश कर देता, वो नशा करता है इसके लिए लेने का मना है, इस ऐसा नहीं है, ऐसा गवर्नमेंट की दृष्टि से या सामाजिक दृष्टि से, लेकिन आयुर्वेद की दृष्टि से तो घातक क्यों है दारू? क्योंकि वो ओज का नाश कर देता है और ओज के आधार ही जीवन है, ओज का नाश होने के जीवन समाप्त हो जाता है। तो एक होता है दारू और दूसरा होता है विष। विष यानी जहर देने से आदमी क्यों मर जाता है? क्योंकि जहर ओज का नाश कर देता है, सीधा सीधा ओज का नाश किया कि जीवन समाप्त हो जाता है। इसके लिए दारू और विष ये दोनों के जो गुण है वो ओज के विपरीत गुण बताए गए हैं। ओज के दस गुण से विपरीत ही विष के दो गुण है, इसके लिए विष तुरंत नाश करता है और दारू भी नाश कर देता है जीवन का। तो ये ओज को जानेंगे, आयुर्वेद का जो ये कंसेप्ट है जो सप्त धातु का सार के रूप में ओज का, वो यदि आप पढ़ेंगे ओज के शरीर में किस तरह से रक्षा करनी है, इसके लिए पहले के ऋषि मुनि ओज का संरक्षण करते, शुक्र से ओज का रूपांतरण करते रहते थे। शुक्र नीचे जाता है तो प्रजा का निर्माण करता है और ऊपर उठता है, जब बाष्प रूप में ओज बन जाता है तब वो प्रज्ञा का प्रज्ञा को उत्पन्न करता है। शुक्र के दो गति होती है, नीचे गया प्रजा को उत्पन्न करेगा, ऊपर उठा तो ओज के रूप में रूपांतरित हो गया और प्रज्ञा को उत्पन्न करता है। इसके लिए ऋषि मुनियों ने शुक्र का बहुत उपयोग किया। इसके लिए ऊर्ध्वरेता ऋषि मुनि कहे जाते थे। ऊर्ध्वरेता यानी कि अपने शुक्र को जिसने पर ओज में परिवर्तित करके प्रज्ञा को जन्म दे दिया। प्रजा को जन्म तो पूरी प्रजा देती है, पशु पक्षी भी देते हैं, लेकिन यही जन्म में कोई कोई व्यक्ति ऐसे होते हैं, लाखों करोड़ों में कोई एक व्यक्ति जो प्रज्ञा को जन्म दे पाता है। प्रजा को तो पूरी सृष्टि जन्म देती है, प्रज्ञा को जन्म कोई दे सकता है तो ये ओज के कारण दे पाता है। शुक्रसार के रूप में ओज को जिसने परावर्तित किया वो प्रज्ञावान व्यक्ति बन जाता है। तो ऐसे प्रज्ञावान व्यक्ति ऋषियों ने ही आयुर्वेद का अवतरण किया, आयुर्वेद की ज्ञान धारा को बहाया। ऐसे ही प्रज्ञावान व्यक्ति हमारे ऋषि मुनि थे जो ओजस्वी और तेजस्वी कहे जाते हैं, कहे जाते हैं, कहे जाते थे। तो आयुर्वेद के इस सेशन में इतना ही। इस वीडियो में हमने धातु और धातु सार के बारे में जाना। ऐसे ही आयुर्वेद की संहिताओं में और भी कंसेप्ट है, उसको हम आगे जानते जाएंगे। इतना कहकर भगवान धन्वंतरी के स्मरण से इस सेशन की हम समाप्ति करते हैं। नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मं लोके जरारोगभयमृत्युनाशं धातारमीशं विविधौषधीनाम्।